दोस्तों आज मैं लेके आया हूं आपके लिए VDC flooring, vacuum dewatering concrete flooring, जिसको लोग Trimix भी बोलते हैं। इस वीडियो में हम ए टू जेड हर चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। डब्ल्यूबीएम बेस होगा तो क्या होगा, पीसीसी बेस होगा तो क्या होगा, रिइंफोर्समेंट कैसे होगी, एमएस चैनल कैसे लगेंगे, ऑटो लेवल मशीन कैसे वर्क करेगी, सरफेस वाइब्रेटर कैसे लगेगा, वैक्यूम डिवाटरिंग पंप से वाटर कैसे निकाला जाएगा, ट्रॉवर फ्लोटर मशीन कब लगती है, पावर फ्लोटर मशीन कब लगती है, ब्रूम फिनिश कब दिया जाता है, ग्रूव कटिंग मशीन से लेकर construction joint, control joint, expansion joint तक ए टू जेड सब डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। प्रोसीजर स्टार्ट करने से पहले आपको दो चीजें पता होनी बहुत जरूरी है कि जो आपका बेस है वो डब्ल्यूबीएम बेस है, जीएसबी डालकर बना है ऐसा। अगर ऐसा बेस है तो आपको पॉलीथीन शीट चाहिए है। पॉलीथीन शीट क्या करेगी, मॉइस्चर बैरियर का काम करेगी, सॉइल से कोरोजन नहीं आएगा मेरे स्टील की तरफ। और अगर पीसीसी है तो आप सिंपली आगे बढ़ सकते हैं। पीसीसी के ऊपर Trimix करने के लिए सबसे पहले आपको पूरे सरफेस को अच्छे से क्लीन करना पड़ेगा वायर ब्रश से, ठीक है। उसके बाद इसकी सफाई करने के बाद आप फिक्सिंग करेंगे एमएस चैनल को। एमएस चैनल की जो डिस्टेंस है वो चार मीटर रखी जाती है। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो भी वाइब्रेटर हम जो इसके ऊपर लगाएंगे या एल्यूमिनियम फंटी हम लगाएंगे वो उससे ज़्यादा बड़ी नहीं होती है, इसलिए एमएस चैनल का जो गैप है वो चार मीटर ही रखा जाता है। और सरफेस को लेवल करने के लिए भी एमएस चैनल बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब बात कर लेते हैं ऑटो लेवल की। एमएस चैनल को हम जाम करेंगे मसाले से तो ऑटो लेवल से जाम करेंगे अगर बहुत बड़ा एरिया है, और अगर छोटा एरिया है तो हम लेवल पाइप से भी जाम कर सकते हैं। ये देखिए, ये मेरा मसाला बनना स्टार्ट हो गया और मैंने अब चैम्बर फिक्सिंग करना स्टार्ट कर दिया। चैम्बर फिक्सिंग को मैं अच्छे से जो मेरा ये एमएस चैनल है इससे नाप के इससे नाप के मैं इसको बनाऊंगा। इसके बाद रेनफोर्समेंट की बात कर लेते हैं। आप देख सकते हैं वीडियो में रेनफोर्समेंट जो है एज पर ड्राइंग होएगी। हमारी ड्राइंग में 8 mm का डाया था, हमने 8 mm की डाया से 300 centre to centre both way single जाल स्पेसिंग करके बांध दिया है, ठीक है। इसके बाद इसकी क्लीनिंग स्टार्ट कर देंगे और आप देख सकते हैं अब मेरी क्लीनिंग स्टार्ट हो गई है। क्लीनिंग में आप देख सकते हैं कि अच्छे से मैं क्लीनिंग करने के बाद वाटर प्रेशर, ये देख लीजिए, वाटर प्रेशर से भी मैं इसको अच्छे से साफ कर लूंगा और इसके बाद इसमें कवर ब्लॉक लगा लूंगा। कवर ब्लॉक करने के बाद जो स्लरी है मेरी, उस स्लरी को मैं पूरे में अच्छे से स्प्रेड कर दूंगा ताकि जो मेरी, अब मैं इसमें Concrete डालूंगा उसकी और पीसीसी की अच्छे से बॉन्डिंग बन सके। इसके बाद मैं इसमें Concrete लेइंग स्टार्ट करता हूं। ये जो मेरा ग्रेड है ये मेरा एम ट्वेंटी फाइव है और अब आप देख सकते हैं वीडियो में मैंने Concrete को स्प्रेडिंग करना स्टार्ट कर दिया है। पूरे में अच्छे से फैलाने के बाद मैं एल्यूमिनियम की फंटी लगाना स्टार्ट कर दूंगा। एल्यूमिनियम की फंटी लगाने से पहले मेरे को वाइब्रेटर मारना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं वीडियो में लेफ्ट साइड में जो मेरी वीडियो है ये मैं वाइब्रेटर मारता हुआ जा रहा हूँ, इससे मेरे वॉइड्स कम हो जाएंगे और राइट साइड में लेवलिंग करता हुआ जा रहा हूँ। लेवलिंग करने के बाद एल्यूमिनियम की फंटी मैं इसमें दो से तीन बार चलाऊंगा और कंप्लीट होने के बाद ये कुछ आपको ऐसे दिखने लग जाएगा। जहाँ जहाँ पर एल्यूमिनियम फंटी के आगे Concrete नहीं होगी तो वहाँ पर लेवल मुझे प्रोवाइड कराती जाएगी और आप वीडियो में देख सकते हैं वो मैं ऑलरेडी एक बार लेवल कर चुका हूँ और मैं दूसरी बार अब लेवल कर रहा हूँ। और कंप्लीट होने के बाद अब ये मेरा तैयार हो चुका है, ठीक है, पूरा लेवल हो चुका है।
लेवल करने के बाद अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मैंने एक शीट बिछा दी है। चलिए तो मैं आपको थोड़ा क्लोज से दिखाता हूँ। देखिए ये लोअर मैट है, बहुत ही पतला टाइप का कपड़ा है, बहुत ही छोटे छोटे छेद हैं इसके अंदर, और ये अपर मैट है। लोअर मैट और अपर मैट करती क्या है देख लीजिए, मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ। ये देख लीजिए, मैं आपको शीट हटा के दिखाता हूँ। ये लोअर मैट है और ये ऊपर से देखेंगे ये अपर मैट है। ये डिवॉटरिंग हो रही है, मतलब पानी को निकाला जा रहा है। इसका लॉजिक क्या है, देखिए Trimix Flooring जो Concrete है उसकी जो स्ट्रेंथ है मेरी 30 से 50% मेरी बढ़ जाती है अगर मैं उसमें से पानी रिमूव कर लेता हूँ। पानी में रिमूव कैसे करता हूँ? पानी में वैक्यूम डिवॉटरिंग पंप से रिमूव करता हूँ। ये मेरा वैक्यूम डिवॉटरिंग पंप है, ये देख सकते हैं आप, ये यहाँ से पानी आके यहाँ निकल रहा है। अब बात कर लेते हैं सक करने के बाद ये क्या डाला जा रहा है। ये इसमें आप देख सकते हैं अच्छे से ये पूरा हार्डनर डाला जा रहा है। हार्डनर कैसा होता है, थोड़ा थोड़ा सीमेंट टाइप का होता है, थोड़ा थोड़ा कोर्सेंट जैसे इसमें दाने होते हैं, लेकिन अलग मटेरियल का होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए, ये हार्डनर है। हार्डनर की जो रेंज होती है ये देख लीजिए, ये हार्डनर है और हार्डनर की जो रेंज है ये 3 to 7 kilogram पर स्क्वायर मीटर होती है। मतलब एक स्क्वायर मीटर में 3 से 7 किलो के बीच में डाला जाता है। हम लोग 4 किलो को डाल रहे हैं। वीडियो में आप देख सकते हैं हम लोग फॉसरॉक कंपनी का हार्डनर यूज कर रहे हैं, आप चाहे तो किसी और कंपनी का भी यूज कर सकते हैं। अब पूरे ही बेस पे हार्डनर को बहुत अच्छी तरीके से सब जगह फैला दिया जाता है। हार्डनर डालने के बाद आपको ये सरफेस ऐसे दिखने लग जाएगा। ये पूरा सरफेस आप देख सकते हैं, इसमें हार्डनर डल गया है और अब इसके बाद आदमी इसके ऊपर चल सकता है और पावर फ्लोटर इसके ऊपर हम चला सकते हैं। ये देख लीजिए, ये मेरा इसके ऊपर सर्कल सर्कल राउंड शेप में इसकी एक प्लेट है जिससे हम इसे पावर फ्लोटर बोलते हैं और ये पावर फ्लोटर मेरा इसके ऊपर चल रहा है। पावर फ्लोटर आप देख सकते हैं कोने कोने में अच्छे से तेजी से, हालांकि ये बहुत ज़्यादा भारी होता है इसलिए आदमी को बहुत सतर्क रहना होता है और ये अच्छे से पूरे एरिया में हम इसे चलाने के बाद इसको चिकना कर लेते हैं। फ्लोटर को मैं अच्छी तरह सब जगह अप्लाई करूंगा ताकि मेरे को एक अच्छा बेस मिल जाए। अब अगर आपका पार्किंग बन रहा है तो आप ऐसे ऐसे आप ब्रूम फिनिश देंगे, वायर ब्रश के थ्रू ऐसे ब्रूम फिनिश दे देंगे। और अगर आपका पार्किंग एरिया नहीं है तो आप ट्रॉवल ग्राइंडिंग मशीन चलाएंगे। ये देख लीजिए, ये मेरा ट्रॉवल ग्राइंडिंग मशीन है, ये इसमें 4 ब्लेड लगे होते हैं। इससे ये इतना चिकना हो जाता है जैसे मिरर होता है ना, लाइक का मिरर, मिरर फिनिश की तरह दिखाई देता है। ये देख लीजिए, ये पूरा मिरर फिनिश दिखाई दे रहा है। मिरर फिनिश के बाद अपॉक्सी फ्लोरिंग भी होती है, वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। पावर फ्लोटर हमने लगा लिया था और पावर फ्लोटर के बाद हमने ऐसे ब्रूम फिनिश भी खत्म कर दिया था। अगले दिन आप देखें तो ब्रूम फिनिश के निशान कुछ ऐसे हो चुके होंगे और आपका पैनल कंप्लीट होने के बाद कुछ ऐसा दिखने लगेगा। इसके ऊपर आप प्रिकॉशन भी कर सकते हैं, अगर आपको अगले दिन कुछ काम करना है तो आप अगले दिन इसमें प्रिकॉशन कर सकते हैं। और इसके बीच के एडजेसेंट पैनल आप ऐसे डालेंगे, ये इसके बीच के पैनल है, ये मैं आपको दिखा दूं बीच वाले कैसे डलते हैं। 4-4 मीटर के गैप में ये अल्टरनेट कास्ट होते हैं।
हाँ जी, अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब इसके बाद हम अच्छे से इसकी क्यूरिंग कर लेंगे, ठीक है। आईएस कोड के हिसाब से हम पूरी क्यूरिंग करेंगे जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। ये देख सकते हैं ये आप पूरे में क्यूरिंग हो रही है। क्यूरिंग करने के बाद अब इसमें ग्रूव कटिंग होगी, ठीक है। मैंने आपको बताया था तीन तरह के जॉइंट होते हैं, कंस्ट्रक्शन जॉइंट, कंट्रोल जॉइंट और एक्सपेंशन जॉइंट, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ग्रूव कटता कैसे है। ये मेरा आगे का सर्कल है जो डायरेक्शन देगा और ये मेरे पीछे का सर्कल है। वीडियो में आप देख सकते हैं ये मेरी मशीन स्टार्ट हो गई है। आगे वाला जो सर्कल है वो डायरेक्शन देता हुआ जा रहा है और पीछे वाला जो सर्कल है वो Concrete को काटता हुआ जा रहा है। ग्रूव की जो थिकनेस है वो पाँच एम एम दस एम एम के आसपास होती है और जो डेप्थ है वो पच्चीस से तीस एम एम के आसपास होती है। एज पर रिक्वायरमेंट है, जो भी आपकी साइट पर जैसा रिक्वायरमेंट हो आप वैसा कर सकते हैं। ये हो गया मेरा कंस्ट्रक्शन जॉइंट। कंस्ट्रक्शन जॉइंट क्या हो गया, जो मैंने चार चार मीटर पे जो मैंने एमएस चैनल लगाए थे, ये सभी मेरे कंस्ट्रक्शन जॉइंट है। और कंट्रोल जॉइंट क्या होगा, कंट्रोल जॉइंट चार चार मीटर पे, पाँच पाँच मीटर पे, छः छः मीटर पे पैनल बना के काटे जाते हैं। आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा। ऐसे जॉइंट जो कंट्रोल करेंगे क्रैक को। चलिए तो मैं आपको थोड़ा अच्छे से समझा देता हूँ। देखिए ये वो कंस्ट्रक्शन जॉइंट है, ये जो आपने चार चार मीटर पे डाले हैं, ये लाइन जा रही है कंस्ट्रक्शन जॉइंट की। ये पैनल बाई पैनल है, ये पैनल अलग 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 है। ये चार चार मीटर पे आपने ये कंस्ट्रक्शन जॉइंट काट दिए। ये मेरे कंट्रोल जॉइंट है। कंट्रोल जॉइंट क्या है, ये ऐसे जॉइंट है जो आपने क्रैक्स को कंट्रोल करने के लिए काटे हैं। ये मेरे कंट्रोल जॉइंट हो गए। इसके बाद बात कर लेते हैं एक्सपेंशन जॉइंट की। ये मेरा एक्सपेंशन जॉइंट है, बिल्कुल सेंटर में काटा हुआ है। ये ये मेरे दो एक्सपेंशन जॉइंट हैं और ये जो मेरे हैं हॉरिजॉन्टली ये मेरे कंस्ट्रक्शन जॉइंट हैं और ये जो वर्टिकली मेरे कटे हुए हैं ये कंट्रोल जॉइंट है। ये चार चार मीटर पे हैं, मैंने आपको बताया था चार चार मीटर पे क्यों है। ये मैंने पाँच पाँच मीटर पे लिए हैं। जो मेरा स्टील है इसमें स्टील कंटिन्यू नहीं होगा। ये यहाँ पर मेरा ग्रूव कटा हुआ है, यहाँ स्टील कंटिन्यू नहीं है और यहाँ पर मेरा स्टील कंटिन्यू है। आप देख सकते हैं ये मेरा स्टील कंटिन्यू है और ये मैंने ग्रूव ऐसे काटा हुआ है। अब इसके बाद कर लेते हैं इन जॉइंट्स में भरा क्या जाएगा। इन जॉइंट्स में बेकर रोड भरी जाती है, उसके बाद सीलेंट भरा जाता है। सीलेंट में आप मास्किंग टेप लगा के पॉलीसल्फाइड भर सकते हैं या फिर आप बिटुमिन भी इसके अंदर भर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं डायमंड की। डायमंड क्या काटा जाता है, डायमंड कैसे कटता है। देखिए आपको समझ में आ रहा होगा, अगर कोई भी मेरा वेयर हाउस बन रहा है और उसके अंदर बीच में मेरे एमएस के पाइप खड़े हुए हैं और विंड प्रेशर आता है या अर्थक्वेक आता है तो उससे क्या होगा, वो पाइप्स मेरे मूव करते हैं और मेरे क्रैक्स हैं वो डेवलप होने के चांस होते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, उस एमएस पाइप के चारों ओर एक डायमंड कट लगा देता हूँ ताकि ये अगर विंड प्रेशर से या अर्थक्वेक से मूव करेंगे तो मेरी Trimix पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं ब्रूम फिनिश क्यों दिया जाता है। आपको मैंने बताया था अगर कहीं पर भी आरसीसी रोड बन रहा है या पार्किंग बन रही है, कहीं पर भी ऐसे जहां हमें ग्रिप की जरूरत है तो वहां पर हम ब्रूम फिनिश दें। और अगर हम कहीं पर शोरूम बना रहे हैं, कहीं पर हम ऑफिस बना रहे हैं, तो हम मिरर फिनिश करेंगे जो कि ट्रॉवल चला के हम कर रहे थे। ट्रॉवल चलाने के बाद भी एपॉक्सी फ्लोरिंग भी होती है। अगर हम कहीं पर जेट का कोई वेयर हाउस बना रहे हैं या एरोप्लेन का कोई शोरूम बना रहे हैं तो वहां पर एपॉक्सी फ्लोरिंग होएगी, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर आके मैं अपनी वीडियो को खत्म करता हूँ। आशा करता हूँ ये पूरी वीडियो आपने देखी होगी तो आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और आगे आने वाली वीडियो भी आपको समझ में आती रहेंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए पार्ट के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you.